हेलो एवरीवन, जैसा कि आज आप इस वीडियो में देख करके समझ गए हो कि आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है ipo. ipo यानी initial public offering. Initial public offering company तब ऑफर करती है, तब ये रिलीज करती है जब उसे पैसा का जरूरत होती है। ipo एक share market का पार्ट है जो आपको अच्छा रिटर्न देकर के ही जाती है। बहुत ही रेयर केस ऐसा होता है जिसमें ipo नुकसान देकर के जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट किए हुए ipo के बारे में हम लोग आगे डिस्कस करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबा दे ताकि मेरे आने वाले वीडियो आपसे मिस ना हो। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। जो आज का पहला जो ipo है वो हमने जो लिया है वो है windlass biotech ipo. Windlass IPO, Windlass biotech IPO का जो ओपनिंग डेट है वो 4 अगस्त 2021 को आने वाला है, यानी 4 अगस्त 2021 को शुरू होगा और इसका जो क्लोजिंग डेट है वो अगस्त 2021 है, अगस्त 6 2021 है। ये जो है इसका जो इशू टाइप है वो बुक बिल्ड इशू टाइप है। बुक बिल्ड में इसका इन्वेस्टमेंट होगा। फेस वैल्यू 5 पर इक्विटी शेयर है, यहाँ पे देखा जा सकता है, यहाँ पे लिखा हुआ भी है। ipo प्राइस की बात करें तो वो 448 से 460 है, यानी कि आपको मान करके चलना है कि ये 460 रुपए है, यानी ipo प्राइस मैक्सिमम लेकर के चलिए वो 460 रुपए पर ही आएंगे, ऐसा आपको मान करके चलना है। अब मार्केट लॉट की अब हम लोग बात करें तो मार्केट लॉट जो है वो 30 शेयर है, यानी आपको जो है वो 30 शेयर ही मिलेगा। ये मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी भी है, आपको 30 शेयर मिनिमम आपको अप्लाई करना है। लिस्टिंग जो होने वाली है वो बीएसई और एनएसई पर होगी। इशू साइज की बात करें तो ये एग्रीगेट 400 करोड़ से भी ऊपर है। ये इशू साइज है 400 करोड़ से भी ऊपर है, जो काफी हैवी अमाउंट है। फ्रेश इशू की बात करें, फ्रेश इशू जो है वो है 165 करोड़। फ्रेश इशू 165 करोड़ हो रही है और ऑफर फॉर सेल जो होना है वो हो रहा है पांच करोड़ चौदह लाख दो हजार सड़सठ। ये ऑफर फॉर सेल है। ये काफी अच्छा रिटर्न देने की उम्मीद है इसका, तो आपको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। विंडलास के ही ipo के ओपन डेट की बात करें तो अगस्त 4 2021 है, जैसा कि हमने आपको थोड़ी देर पहले बताया। क्लोजिंग डेट अगस्त 6 2021 है। अब अलॉटमेंट की अब हम बात करें तो इसका जो अलॉटमेंट होना है वो अगस्त 11 2021 को होना है। इनिशियल ऑफ रिफंड्स अगस्त 2012 से शुरू हो जाएगा।
अब रिफंड आप सभी जान रहे हैं कि जैसा कि अलॉटमेंट ipo जो आता है वो काफ़ी मुश्किल से किसी किसी को मिलता है, तो जो लोग पैसा जिन्हें नहीं मिलता है वो पैसा रिटर्न होता है, तो वो रिफंड जो होना है वो अगस्त 2021 से होगा। Credit of share to demat account वो अगस्त दो हज़ार, अगस्त तेरह दो हज़ार इक्कीस से होना है। अब लिस्टिंग डेट ipo की लिस्टिंग डेट बात करें तो वो अगस्त सत्रह दो हज़ार इक्कीस को होना है। ये windlas की इंफॉर्मेशन थी। चलिए अब अगला devyani इंटरनेशनल ipo की बात करें तो इसकी ओपनिंग डेट अगस्त चार दो हज़ार इक्कीस को होना है, क्लोजिंग डेट अगस्त छः दो हज़ार इक्कीस, यानी कि तीन डे आपके पास है, तीन दिन आपके पास समय है इसे खरीदने के लिए। इसका जो इशू टाइप है वो है बुक बिल्ड इशू ipo है। फेस वैल्यू की बात करें तो ये एक रुपया पर शेयर है। अब इसका प्राइस जो आने वाला है वो नब्बे रुपया पर इक्विटी है। ipo का जो प्राइस है वो नब्बे रुपया पर यूनिट है। नब्बे रुपया हम इसलिए आपको बता रहे हैं कि आपको मैक्सिमम मान करके चलना है। यहाँ पे 86 टू 90 पर इक्विटी लिखा गया है, यानी आपको मान के चलना है कि आपको नब्बे रुपया पर इक्विटी शेयर ipo का प्राइस होने वाला है। आगे देखते हैं मार्केट लॉट किसके बारे में बात करते हैं। मार्केट लॉट एक सौ पैंसठ शेयर है, यानी आपको मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी जो है सो एक सौ पैंसठ मिलने वाला है। आप एक सौ पैंसठ से कम पे अप्लाई नहीं कर सकते। लिस्टिंग जो होनी है वो बीएसई और एनएसई पर होने वाली है। इशू साइज की बात करें तो ये इशू साइज जो है सो 1838 करोड़ 1838 है, ये इसका इशू साइज है। यहाँ पे लिखा हुआ भी है, आप देख सकते हैं, ये एग्रीगेट है 1838 है। फ्रेश इशू की बात करें वो 440 करोड़ है, यानी 400 करोड़ से भी ऊपर है और काफ़ी ज़्यादा ऊपर है। ये 440 करोड़ इसका फ्रेश वैल्यू है। अब सेल की बात करें तो सेल यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इतनी भारी मात्रा में इसका सेल होने वाला है। तो आपको इसमें लिए तैयार होना चाहिए, इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं इसके बारे में और क्या इन्फॉर्मेशन है। ipo का जो ओपनिंग डेट है वो 4 अगस्त है, जैसा पहले बताया। क्लोजिंग डेट 6 है। 6 होने के बाद यहाँ का जो बेसिस ऑफ अलॉटमेंट है वो 11 अगस्त को होना है, यानी अलॉटमेंट आपको 11 अगस्त को मिलेगा। और फंड रिफंड होने की प्रोसेस जो होती है सो अगस्त 12 से शुरू होती है। और डीमेट अकाउंट में क्रेडिट ऑफ शेयर जो होना है वो अगस्त 13 2021 से होगा। और ipo का जो लिस्टिंग डेट होना है जो काफ़ी ही इम्पोर्टेंट है, ipo का लिस्टिंग डेट जो है सो अगस्त 16 2021 है। अगस्त 16 2021 से इसका लिस्टिंग होना है। तो ये था इस कंपनी के शेयर के डिटेल्स। अब अगले कंपनी के बारे में देखते हैं। अगला जो कंपनी है वो कृष्णा डायग्नोस्टिक ipo है। कृष्णा डायग्नोस्टिक ipo का भी ओपनिंग डेट 4 अगस्त को है, क्लोजिंग डेट 6 अगस्त को होना है। 3 डेज आपके पास टाइम है। इशू टाइप की बात करें तो बुक बिल्ड इशू है। फेस वैल्यू पाँच रुपया पर इक्विटी शेयर है।
ipo प्राइस की बात करें वो नौ सौ चौवन रुपये हैं, या यहाँ पे तो लिखा हुआ है 933 से नौ सौ चौवन, लेकिन आपको मान के चलना है कि ipo प्राइस इसका नौ सौ चौवन है। अगला जो इन्फॉर्मेशन वो मार्केट लॉट के बारे में बात करें, मार्केट लॉट जो है वो 15 शेयर मिलने वाला है, यानी 15 शेयर पर आपको अप्लाई करना है। लिस्टिंग जो होनी है वो बीएसई और एनएसई पर होनी है। और इसका जो इशू साइज है जो काफ़ी मतलब रखता है, काफ़ी ही मायने रखता है इशू साइज। इशू साइज जो है वो है 1213 करोड़, यानी 1200 से भी ऊपर के ऊपर की साइज है इसकी। फ्रेश इशू जो होना है वो 400 करोड़ है, नेट 400 है फ्रेश इशू। और जो सेल होना है वो है यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं काफ़ी भारी मात्रा में इसका सेल आने वाला है। आठ लाख बावन हजार पचपन सौ बीस इसका ऑफर फॉर सेल है। ऑफर फॉर सेल इस कंपनी का काफ़ी ही अच्छा है। जो इसका एग्रीगेट जो है लगभग वो 813 करोड़ में, यानी 800 से भी ऊपर में ये जा रहा है। 813 करोड़ इसका एग्रीगेट है। अब जो डिस्काउंट की बात करें तो ये इम्प्लाई डिस्काउंट है, इसमें 93 है, यानी 93 इम्प्लाई डिस्काउंट आगे मिलेगा। चलिए आगे इसका इंफॉर्मेशन देखते हैं। अभी आपको जैसा बताया कि इसका ओपनिंग डेट जो है सो अगस्त 6 को शुरू होगा, क्लोजिंग डेट जो है सो सॉरी इसका ओपनिंग डेट अगस्त 4 से शुरू होगा, क्लोजिंग डेट जो है सो 6 अगस्त है। बेसिस ऑफ अलॉटमेंट की बात करें तो वो अगस्त 11 है, यानी 11 अगस्त से इसका अलॉटमेंट शुरू होगा और रिफंड जो है 12 अगस्त से होना शुरू हो जाएगा। Credit of share to demat account अगस्त 13 2021 है और लिस्टिंग जो होना है वो 17 अगस्त को होना है। इस कंपनी का जो इस कंपनी का जो लिस्टिंग होगा वो 17 अगस्त को होगा। चलिए अगला ipo के बारे में देखते हैं। अगला ipo जो है वो काफ़ी ही इंपॉर्टेंट है, वो एक्जेरियो टाइल्स से रिलेटेड है। ये अपना ipo रिलीज वही 4 अगस्त को कर रहा है, क्लोजिंग जो है 6 अगस्त को है। इशू टाइप इसका बुक बिल्ड है, सेम है। फेस वैल्यू जो है 10 रुपया पर इक्विटी शेयर है। ipo प्राइस की बात करें तो आपका ipo प्राइस 120 पर इक्विटी शेयर है, यानी 118 से 20 इसका दिया गया है, लेकिन आपको मान के चलना है कि 120 है। अब मार्केट लॉट की बात करें, मार्केट लॉट जो है वो 125 शेयर है, यानी आपको मिनिमम 125 शेयर के लिए अप्लाई करना है। लिस्टिंग जो होना है वो बीएसई और एनएसई पर है। इशू साइज के बारे में बात करें, इशू साइज देख सकते हैं काफ़ी ही बड़ी मात्रा में आने वाली है। और इसका जो एग्रीगेट है, एग्रीगेट 160 करोड़ से भी ऊपर है।
एक सौ इकसठ दिखाया जा रहा है, यानी 160 करोड़ से भी ऊपर इसका इशू साइज है। फ्रेश वैल्यू की बात करें, ये एग्रीगेट 134 करोड़ से भी ऊपर जा रहा है। ऑफर फॉर सेल जो है वो यहाँ पे छब्बीस दशमलव आठ छः यानी 26.86 से एग्रीगेट दिखाया जा रहा है, जो कि करोड़ में है। चलिए आगे देखते हैं। इसका जो अलॉटमेंट होना है वो 11 अगस्त को होगा। इनिशियल ऑफ रिफंड जो है 12 अगस्त को होना है। क्रेडिट ऑफ शेयर जो होना है वो अगस्त 13 से शुरू हो जाएगा। अगस्त 13 से क्रेडिट ऑफ शेयर जो है सो डीमैट अकाउंट में जाना शुरू हो जाएगा। और लिस्टिंग जो होना है वो सेम डेट है पिछली कंपनी की तरह, अगस्त 17 को होना है इसकी लिस्टिंग। तो आपको तैयार होना चाहिए, आपको इसमें भी अप्लाई कर देना चाहिए, ये अच्छा रिटर्न दे सकता है। एक्जेरियो टेल्स के बारे में बात करें तो इसकी जो मिनिमम लॉट्स है वो 125 शेयर है, यानी कि 15,000, और मैक्सिमम 1625 शेयर है, यानी कि 13 लॉट्स है, वो है एक लाख पंचानवे हजार रुपए। तो फ्रेंड्स ipo से रिलेटेड बस अभी इतना ही। अब क्वेश्चन ये उठता है कि हम लोग ipo खरीदे कैसे, चूंकि ipo मिलना काफ़ी ही मुश्किल होता है। तो हम आपको यह सलाह देंगे कि आप मल्टीपल डीमैट अकाउंट बना करके रखें और उससे अप्लाई करें, कहीं ना कहीं से आपको ipo मिल ही जाएगा। ipo अच्छा रिटर्न दे करके जाएगा, जैसा हमने आपको इस वीडियो के शुरू में ही कहा था। काफ़ी रेयर केस ऐसा होता है जब आपको ipo नुकसान देता है। फ्रेंड्स एक सजेशन और है कि जब भी आप ipo में पैसा लगाए या किसी भी share market में पैसा लगाए, उसे नेट पर अच्छी तरह से खंगाल ले, अच्छी तरह से समझ ले, उसके बाद ही आप पैसा इन्वेस्ट करें। तो फ्रेंड्स अभी के लिए इतना ही। उम्मीद है मेरा यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा लें ताकि आपको मेरा सारा वीडियो आपको मिलता रहे। Thanks for watching this video.